नमस्कार, welcome to your channel stock market wizards. आज की वीडियो में हम Vakrangee Ltd share का डिटेल्स में टेक्निकल एंड फंडामेंटल को एनालिसिस करेंगे, क्योंकि स्टॉक का price after a strong down trend अभी रिवर्सल का साइन देखने को मिल रहा है। तो किस टाइप का चार्ट सेटअप बन रहा है एंड आने वाले टाइम में क्या प्राइस मूवमेंट हो सकता है, डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आप stockmarketwizards चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। आज यूजुअल किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले या एनालिसिस करने से पहले आपको पता होना चाहिए उस स्टॉक का सेक्टर क्या है एंड इंडस्ट्री क्या है। अगर आप इस स्टॉक का सेक्टर देखेंगे I T software का एंड इंडस्ट्री है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, और जो स्टॉक का मार्केट कैप है around two thousand forty five crore का एंड रिजर्व कैश है इस कंपनी के पास थर्टीन पॉइंट फोर करोड़ का। करंट प्राइस चल रहा है नाइनटीन पॉइंट थ्री एंड इसका डिविडेंड यील्ड है पॉइंट टू सिक्स परसेंट। इसका मीनिंग है कि कंपनी कुछ ना कुछ प्रॉफिट जनरेट कर रहा है, जिसकी वजह से इन्वेस्टर के साथ यहाँ पे डिविडेंड शेयर कर रहा है। डेप्ट इक्विटी पॉइंट फोर फाइव जो कि मैनेजेबल है, बिलो वन है। लास्ट फाइव ईयर का return negative ten percent, last three year का return negative twenty eight percent and last one year का रिटर्न नेगेटिव सेवनटीन परसेंट। तीनों टाइम फ्रेम में स्टॉक का प्राइस अंडर परफॉर्म कर रहा है। इसका मीनिंग है कि प्राइस यहाँ पे मल्टी ईयर का डाउन ट्रेंड में चल रहा है लास्ट फाइव ईयर से। अगर अभी हम क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस के ऊपर नेट सेल्स एंड प्रॉफिट देखेंगे तो देखिए सेल्स लगभग यहाँ पे फ्लैट है लास्ट फोर क्वार्टर में और नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे लगभग फ्लैट है लास्ट थ्री फोर क्वार्टर से। तो यहाँ से हमको कुछ बड़ा साइन देखने को नहीं मिल रहा है। अगर अभी हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो देखिए यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग कर रहे हैं forty two point six percent जो कि लोअर साइड के ऊपर है, बिलो फिफ्टी परसेंट है, जो जिसको आप रेड फ्लैग कंसिडर कर सकते हैं। एफ I यहाँ पे शेयर होल्डिंग को डिक्रीज किए हैं three point nine seven percent जो कि अभी के लिए नेगेटिव है। डी I यहाँ पे शेयर होल्डिंग को डिक्रीज किए हैं जो कि अभी के लिए six point two nine percent जिसको आप नेगेटिव यहाँ पे बोल सकते हैं। उसके साथ यहाँ पे शेयर एंड पब्लिक होल्डिंग है फोर्टी सेवन परसेंट। किसी भी स्टॉक में retail participation above twenty percent आप उसको रेड फ्लैग कंसिडर कर सकते हैं। एंड इस स्टॉक में जो रिटेल पब्लिक का पार्टिसिपेशन है एबव फोर्टी सेवन परसेंट जिसको आप यहाँ पे रेड फ्लैग कंसिडर कर सकते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न में ऐसा कुछ पॉजिटिव साइन नहीं है, लेकिन अगर आप चार्ट स्ट्रक्चर देखेंगे एंड रेशियो चार्ट देखेंगे वहाँ पे कुछ रिवर्सल का साइन देखने को मिल रहा है। तो चलते हैं चार्ट के ऊपर। जैसे कि आपके स्क्रीन के सामने देखिए जो चार्ट ओपन हुआ है ये ओपन है Vakrangee Ltd का। टाइम फ्रेम सिलेक्ट हुआ है वीकली। जैसे कि हम हमेशा से एनालिसिस किए कि प्राइस ऑलवेज एक चैनल को फॉलो करता है, ऊपर जाएगा अप ट्रेंड चैनल, नीचे आएगा डाउन ट्रेंड चैनल, कंसोलिडेशन करेगा फ्लैट चैनल। क्लियर कर देखिए प्राइस यहाँ पे फ्लैट चैनल के अंदर कंसोलिडेशन कर रहा था। एंड फाइनली देखिए प्राइस के लिए जो मल्टी ईयर के यहाँ पे सपोर्ट था ना, उसी लेवल के आसपास प्राइस यहाँ पे बेस कंस्ट्रक्ट कर रहा है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग थ्री से फोर ईयर का प्राइस यहाँ पे बेस कंस्ट्रक्ट कर रहा है। उसके साथ जो मल्टी ईयर का चैनल का लोअर बाउंड्री के आसपास प्राइस देखिए यहाँ पे एक बेस फॉर्मेशन के बाद अभी ब्रेकआउट के लिए खुद को तैयार कर रहा है। जैसे स्टॉक का प्राइस जो यहाँ पे लेवल बन रहा है नियरली एबव ट्वेंटी वन के ऊपर क्लोजिंग आएगा तो यहाँ पे एक नया अप ट्रेंड एस्टेब्लिश हो सकता है एज पर the technical.
क्योंकि अगर आगे आने वाले टाइम में कुछ अर्निंग्स में ग्रोथ देखने को मिल सकता है तो पहले ही प्राइस उसको डिस्काउंट करने की कोशिश करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं प्राइस यहाँ पे उसका मल्टी ईयर का सपोर्ट के आसपास यहाँ पे एक बेस फॉर्मेशन किया है एंड बेस फॉर्मेशन के बाद अभी ब्रेकआउट करने की तैयारी चल रहा है। उसके साथ देखेंगे तो प्राइस पहला बेस को यहाँ पे ब्रेकआउट कर चुका है एंड सेकेंड बेस यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर रहा है। जैसे ही प्राइस यहाँ पे इक्कीस के ऊपर सस्टेन करेगा तो यहाँ पे नेक्स्ट अप ट्रेंड एस्टेब्लिश हो सकता है एंड नेक्स्ट टारगेट बनेगा इसका नियरली बयालीस के आसपास, जो कि उसका नेक्स्ट मेजर रेजिस्टेंस बन रहा है। उससे पहले भी एक छोटा सा रेजिस्टेंस बन सकता है जो कि है ट्रेंड लाइन का। अगर यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन में ड्रॉ करूंगा वो बन रहा है टारगेट नियरली थर्टी के आसपास। तो जिस टाइप का अभी सेटअप दिखाई दे रहा है, जिस टाइप का रिवर्सल साइन देखने को मिल रहा है, एबव इक्कीस अगर प्राइस सस्टेन करेगा यहाँ पे थर्टी को टेस्ट करेगा, थर्टी के बाद चालीस, चालीस के बाद पैंसठ, इस तीनों टारगेट को टेस्ट कर सकता है। एंड एक बार इक्कीस लेवल के ऊपर सस्टेन करने के बाद उसका जो प्रीवियस स्विंग लो के नीचे आप यहाँ पे एग्जिट पॉइंट को डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि जो स्टॉक है हाई रिस्क कैटेगरी में जा रहा है, बस टेक्निकल ट्रिगर पेंडिंग है एंड लेकिन टेक्निकल में एक स्ट्रॉन्ग सेटअप शो कर रहा है। एंड यहाँ पे अप मूव कंटिन्यू करेगा एबव इक्कीस अगर प्राइस सस्टेन करता है तो। एंड हमेशा से खुद का रिस्क को डिफाइन कर लीजिएगा किसी भी प्रीवियस स्विंग लो के नीचे। उसके साथ अगर हम यहाँ पे राशो चार्ट देखेंगे, राशो चार्ट भी एक मेजर सपोर्ट के आसपास ट्रेडिंग कर रहा है। तो यहाँ पे मैं Vakrangee limited versus Nifty five hundred का राशो चार्ट को ओपन कर लेता हूँ। तो Vakrangee versus Nifty five hundred, तो राशो चार्ट के ऊपर एक बार फोकस कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं राशो चार्ट भी उसका मल्टी ईयर का सपोर्ट के आसपास अभी ट्रेडिंग कर रहा है, जो कि स्टार्ट हुआ था नियरली दो हज़ार पंद्रह सोलह के आसपास। इस रेल लाइन के ऊपर फोकस कर सकते हैं एंड इस लेवल के आसपास प्राइस देखिए यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर रहा है एक inverse head and shoulder pattern. ये हो गया उसका लेफ्ट शोल्डर, ये हो गया उसका हेड एंड ये हो गया उसका राइट शोल्डर। लेकिन राशो चार्ट में अभी तक ब्रेकआउट आया नहीं है। राशो चार्ट में जैसे यहाँ पे ब्रेकआउट आएगा वीकली टाइम फ्रेम में, उसके बाद प्राइस स्ट्रक्चर यहाँ पे डबल कंफर्मेशन मिल जाएगा। अभी के लिए देखिए राशो चार्ट में कुछ सिग्नल नहीं है एंड प्राइस स्ट्रक्चर तभी कंफर्म होगा जब इक्कीस के ऊपर सस्टेन करेगा। लेकिन सेटअप बहुत ही अच्छा बन रहा है, प्राइस कंसोलिडेशन कर रहा है, बस हाई रिस्क कैटेगरी में थोड़ा सा है क्योंकि ग्रोथ यहाँ पे नेट प्रॉफिट एंड सेल्स पे देखने को नहीं मिल रहा है, इसलिए प्रॉपर क्वांटिटी एलोकेशन कीजिएगा एंड ट्रिगर एबव इक्कीस यहाँ पे ट्रिगर बन सकता है। अगर आपके पास स्टॉक है होल्ड कीजिएगा, आने वाले टाइम में आपको रिवार्ड मिल सकता है। लेकिन फ्रेश एंट्री करने के लिए वेट कीजिएगा एबव इक्कीस अगर प्राइस सस्टेन करता है तो। एंड हमेशा से इस टाइप का स्टॉक में एग्जिट पॉइंट को डिसाइड करना इंपॉर्टेंट है, जो भी किसी भी स्विंग लो के नीचे आप वीकली टाइम फ्रेम का कंसिडर कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ आप डिटेल्स एनालिसिस समझ पा रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।